अस्सलाम व्यूअर्स, आपकी खिदमत में हाजिर है एक नए वीडियो के साथ। आज का वीडियो जो वो हमारा काफ़ी आसान और SIMPLE होने वाला है और उसके लिए हमने ये तीन प्लाई ऊन इस्तेमाल करनी है और ये हमारा तकरीबन दो ढाई एम एम का क्रोशिया ये हमने इस्तेमाल करना है। तो आप तीन एम एम का क्रोशिया भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चले हम स्टार्ट करते हैं। तो व्यूअर्स, सबसे पहले तो हमने चेन ले लेनी है जितनी भी हमें चाहिए। तो मैंने तो पैटर्न ही बताना है आपको, लेकिन आपने जो भी चीज़ बनानी है उसके हिसाब से ही आप लोगों ने चेन लेनी है। तो चेन हमें चाहिए जो टू प्लस टू चाहिए। तो इस तरह से करते हुए हमें जितनी भी चेन चाहिए वो हम ले लेंगे। तो व्यूअर्स, मुझे जितनी चेन चाहिए थी वो मैंने ले ली है। तो अब हमने इन तमाम चेन में सिंगल क्रोशिया जो है इस तरह से वो बना देना है। इस तरह से करते हुए हमने सिंगल क्रोशिया जो वो तमाम चेन में बना देना है। तो व्यूअर्स ये देखें, ये हमने सिंगल जो क्रोशिया वो ले लिया। अब हमने यहाँ पर तीन चेन लेनी है और <clears throat> next वाली चेन में फर्स्ट पे तो वो तीन चेन का डबल क्रोशिया काउंट होगा। तो इस तरह से हमने इन साथ तमाम जो ये जो चेन है इनमें हमने डबल क्रोशिया जो वो ले लेना है। इस तरह से करते हुए ये डबल क्रोशिया हमने तमाम चेन में बना लेना है। तो व्यूअर्स ये देखें, ये हमने तमाम चेन में डबल क्रोशिया बना लिया है। अब हमने यहाँ पर इस तरह से दो चेन लेनी है और इसको टर्न करके इस तरह से नीडल पर धागा लेना है और ये जो ये हमने छोड़ के तो ये जो नेक्स्ट वाला जो डबल क्रोशिया इसमें हमने इस तरह से ये बुनना है। ये थोड़ा सा लंबा खींच के तो ये इस तरह से करते हुए ये डबल क्रोशिया हमने बना देना है। अब ये जो हमने छोड़ा था डबल क्रोशिया तो इसके ऊपर ये देखें, ये जो चेन इसकी है ये, तो ये फ्रंट साइड से ही ये देखें, इस चेन में से हमने ये धागा भी हमने crochet पे लाजमी से लेना है। तो ये इस तरह से करते हुए ये हाफ डबल क्रोशिया हमने इस तरह से बना देना। फिर से इस तरह से नीडल पर धागा लिया हमने और ये वाला छोड़ना एक और ये नेक्स्ट वाले में इस तरह से ये इस तरह से। अब फिर से नीडल पर धागा लेके ये जो हमने छोड़ा था ना डबल क्रोशिया, इसकी ये जो चेन है इसमें से हमने इस तरह से लेते हुए हाफ डबल क्रोशिया इस तरह से बना देना। फिर से ये हमने छोड़ के नेक्स्ट वाले में थोड़ा सा लंबा खींचते हुए इस तरह से, और नीडल पर धागा लिया और ये चेन में से हाफ डबल क्रोशिया। तो इसी तरह से व्यूवर्स हमने यहाँ तक ये बनाना है। तो ये देखें यहाँ तक ये हमने बना लिया है। तो अब हमारा ये बचा लास्ट में ये जो तीन चेन ली थी हमने, तो थर्ड वाली जो चेन है उसमें से हमने इस तरह से ये हमने फिर भी एक ये छोड़ना है। तो थर्ड वाली चेन में हमने इस तरह से हाफ डबल क्रोशिया इस तरह से बना देना है। तो अब हमने फिर से सिंगल चेन ली, इसको टर्न किया और यहाँ पे हमारा ये एक चेन ले ली हमने और ये नेक्स्ट वाले में हमने इस तरह से सिंगल क्रोशिया जो है वो बना देना। इस तरह से तमाम में हमने सिंगल क्रोशिया बनाना है। तो ये देखें ये हमने सिंगल क्रोशिया बना लिया। अब फिर से हमने रिपीट दोबारा से यहाँ पे ये एक चेन और नेक्स्ट में हमने फिर तमाम इसी तरह से ये जो रो है हमारी इसमें हमने इस तरह से ही सिंगल क्रोशिया जो है वो बनाना है तमाम यहाँ तक। तो ये देखें ये हमने अपना सिंगल क्रोशिया वाली जो लाइन है वो कंप्लीट कर ली। अब हमने यहाँ पर लेनी है तीन चेन और इसको टर्न करते हुए हमने अब यहाँ पे हमारा ये एक डबल क्रोशिया आ गया और बाकी तमाम चेन में हमने इस तरह से ये सिंगल सॉरी डबल क्रोशिया जो वो बना देना, यानी कि जिस तरह से ये हमने बनाया था ना उसी तरह से यहाँ पे। तो व्यूवर्स प्लीज़ आप लोग वीडियो को देखा करें और लाइक तो लाजमी किया करें, ताकि जितना आप लोग लाइक करेंगे उतना ही हमें फ़ायदा पहुंचेगा और हमारी जो वीडियो है वो आगे यानी कि लाइक की वजह से आगे प्रमोट करेंगे यूट्यूब पे। तो इस तरह से हमने डबल क्रोशिया ये सारे बना, तो ये सारा डबल क्रोशिया जो हमने बना लिया। तो अब हमने यहाँ पे एक दो दो ली और ये वाला यानी कि ये वाले जो स्टेप है वो दोबारा से रिपीट करना है।
इस तरह से। और फिर ये जो हमने छोड़ा था इसके ऊपर जो चेन है नीडल पर धागा लेते हुए इस पर ये चेन है, ये देखें, उसमें से हमने इस तरह से ये फिर से ये छोड़ के नेक्स्ट वाले में इस तरह से फिर से नीडल पर धागा ये जो हमने छोड़ा था इसके ऊपर से हमने इस तरह से यानी कि हाफ डबल क्रोशिया हमने बनाना इस तरह से। तो इसी तरह से व्यूअर्स ये हमारा जो डिज़ाइन है वो रिपीट रिपीट होता जाएगा। तो व्यूअर्स ये देखें इस डिज़ाइन हमारा जो है वो बनकर इस तरह से कुछ नज़र आएगा। तो ये इसकी बैक साइड है और ये फ्रंट साइड है। तो उम्मीद करते हैं आपको हमारा आज का जो वीडियो वो पसंद आया। अगर पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक तो लाजमी कीजिएगा। और फिर मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।